सर भरोसा से जुड़ा एक सवाल है। संकल्प पत्र में कहा गया था दस अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। मैंने डिप्टी सीएम साहब से पूछा कि चार साल आपके पूरे हो गए हैं, कितनी स्थापना की गई है? उनका कहना है कि अमेठी, गलगोटिया और शारदा यूनिवर्सिटी हमारी है, हमने बनाई है।
वो मैं वीडियो एक बार फिर एक और दिखवाऊंगा, सुनवाऊंगा।
अखिलेश जी
मैं तो ये चाहता था कि डिप्टी सीएम मुख्यमंत्री बन जाएं।
अखिलेश जी
मैंने इस बात को सदन में भी कहा कि जो डिप्टी सीएम है वो मुख्यमंत्री बन जाएं, लेकिन अब सुनने में आ रहा है, जो खबर आ रही है, जो हवा चल रही है कि अब लगता है वो डिप्टी सीएम से भी हाथ धो बैठेंगे। तो फिर यूनिवर्सिटी की बात ही क्यों कर रहे हो? ये जितनी यूनिवर्सिटी बननी है, मेडिकल कॉलेज बनने हैं, समाजवादियों ने बनाए हैं। आने वाले वक्त में उत्तर प्रदेश के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बेहतर हो, गरीबों को अच्छा इलाज कैसे उपलब्ध हो सके, फ्री इलाज कैसे उपलब्ध हो सके, उस दिशा में samajwadi party काम करेगी।
सर एक सवाल और है, दूसरे डिप्टी सीएम साहब से मैंने पूछा था कि संकल्प पत्र में आपने कहा था कि संकल्प हमारा, और वो संकल्प आप ले ही नहीं रहे हैं।
अरे अखिलेश जी, ये दूसरे कंट्रीज में हेड ऑफ the Nations ने वैक्सीन खुद लगवा करके स्टार्ट किया करके, अपने वहाँ प्राइम मिनिस्टर ने क्यों नहीं लगवाया? क्या लगता है आपको कि उनको मतलब ट्रस्ट नहीं है अपनी वैक्सीन या?
मैं, मैं आपसे सहमत हूँ, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, मैं आपकी इस बात से शत प्रतिशत सहमत हूँ। और बात यहीं नहीं ख़त्म हो, मैं तो ये कहूँगा कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी हर आयोजन को बहुत आ, शानदार तरीके से करती है, खोखला हो लेकिन शानदार, रौनक सजावट नहीं छोड़ती, तो ये जो वैक्सीन का प्रोग्राम है ये सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी को लोगों को लाइन में लगना चाहिए। जिस तरीके से ताली थाली बजी थी उसी तरीके से सब लोग आगे आएँ और लगवाएं, और एक साल बाद samajwadi party की सरकार बनेगी, हम सब लोग फ्री लगवा लेंगे।
अखिलेश जी, प्रधानमंत्री जी ने आज कहा है कि दुनिया में सबसे सस्ती वैक्सीन हमने बनाई है, दुनिया में और भी ज़्यादा रेट्स है, हमारा सबसे कम है।
दुनिया में सबसे गरीब कोई देश है तो भारत है। दुनिया में सबसे ज़्यादा भूखे पेट सोने वाले लोग भारत में हैं। दुनिया में कम उम्र के सबसे ज़्यादा लोग भारत में रहते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी अगर कहीं है तो भारत में है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा उधार लेने के लिए लाइन में सबसे आगे कोई खड़ा होता है तो भारत खड़ा होता है। तो कम से कम हमारा भारत देश का जो पुराना परिचय और पहचान थी कि हमारा देश सोने की चिड़िया है, तो मैं चाहूँगा कि उस दिशा में क्या ठोस कदम उठे हैं। और वो जो ट्रिलियन इकोनॉमी की बात थी उसी की नकल कर करके उत्तर प्रदेश की सरकार ने कहा कि हम भी ट्रिलियन इकोनॉमी तक ले जाएंगे। उन्होंने दस कहा, इन्होंने कुछ कम कहा। तो मैं ये जानना चाहता हूँ, कोविड में सबका वेतन काट लिया, वो किसी व्यक्ति का बचा नहीं होगा जिसके वेतन की कटौती ना हो गई हो। सब विकास ठप है, कहीं गड्ढे नहीं भरे जा रहे हैं, महँगाई बढ़ती चली जा रही है, किसान की आय दोगुनी नहीं कर पाए। तो उस दिशा में क्या है इन सरकार का?
अखिलेश जी, अभी आपने कहा कि सरकार में कई पावर सेंटर हैं। जिस तरह से अरविंद शर्मा जी आए हैं, पीएम मोदी के बेहद करीबी आईएएस रहे, रिटायर्ड हो गए हैं, अब यहाँ पे आए हैं, तो इससे आपको लगता है कि आप व्यवस्थाएँ सुधर जाएँगी या और चीजें, चीजों में बदलाव होगा? क्योंकि
क्योंकि बहुत दूर से आए हैं, गुजरात से,
सब कुछ तो वहीं से आ रहा है।
वहीं जा रहा है, आ नहीं रहा है, बहुत दूर से आए हैं। हमें तो ये लग रहा है अब कि जो samajwadi party की सरकार ने काम शुरू किए थे, अब ये गुजरात से जो नए आए हैं ये जल्दी काम करा देंगे। जैसे पूर्वांचल एक्सप्रेस, समाजवादी पूर्वांचल एक्सप्रेस वे है, उसकी हालत आपने देखी होगी, मैंने वीडियो चलवाया था, और नहीं तो दोबारा आपके सामने दिखवा दूँगा मैं। वो जल्दी बन जाएगा क्योंकि वो खुद मऊ के रहने वाले हैं। मऊ से दो सड़कें स्वीकृत हुई थीं और कई सड़कें बन रही हैं वहाँ पर। एनएचएआई का बहुत पुराना प्रोग्राम जिसमें ज़मीन को लेकर के बहुत सारे इश्यूज थे, उनको रिजॉल्व किया था समाजवादी सरकार ने। एनएचएआई की सड़क बन रही है गोरखपुर टू बनारस, उसमें तेजी आ जाएगी। समाजवादी पूर्वांचल एक्सप्रेस शायद बन जाएगा, और मऊ को जोड़ने वाली फोर लेन भी समाजवादी ने दी है। तो अब आठ नौ महीने में क्या नया हो जाएगा उत्तर प्रदेश में? ये तो जाने वाले लोग हैं, अब ये सरकार जाने वाली है। ये झगड़ा लगा सकते हैं, ये नफरत फैला सकते हैं, ये गाली दे सकते हैं, झूठे मुकदमे लगा सकते हैं, तोड़फोड़ कर सकते हैं, लोगों को अपमानित कर सकते हैं। अब इतना ही तो बचा है वक्त, लेकिन जनता तैयार है। इस बार उत्तर प्रदेश की गरीब जनता तैयार है कि इनको सबक सिखाया जाएगा।
अखिलेश जी, आपने भी कहा कि फ्री वैक्सीन लगवाई जाएगी। मायावती ने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि हमारी सरकार आती है तो फ्री वैक्सीन लगवाई जाएगी। क्या कहेंगे आप?
इसमें क्या कहेंगे? इसमें यही कहेंगे कि आप चार लगवा लेना, क्योंकि एक वैक्सीन के दो डोज हैं तो आपको चार मिलेंगे। <laughs> आप चार के लिए तैयार हैं?
अखिलेश जी, साक्षी महाराज कह रहे हैं, साक्षी महाराज कह रहे हैं कि ओवैसी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाएँगे। जो आप, आप बात कहते थे वही वो कह रहे हैं।
देखिए, मैं, मैंने कभी कुछ नहीं कहा। मैंने ये कहा कि उत्तर प्रदेश ये बड़ा प्रदेश है और सबसे ज़्यादा साजिश, षड्यंत्र, राजनीति उत्तर प्रदेश में होगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश प्रधानमंत्री देता है। उत्तर प्रदेश की जो पॉलिटिकल हैसियत है वो इतनी बड़ी है कि यहाँ सब कुछ होगा।
जो जो आपने नहीं देखा, नहीं सुना होगा, वो सब यूपी में होगा। और उसके बावजूद भी मुझे भरोसा है कि उत्तर प्रदेश में आने वाले समय में समाजवादी सरकार बनेगी, क्योंकि आज भी वही काम आगे बढ़ रहे हैं जो समाजवादी सरकार ने दिए थे, उनको भी रोक दिया। ये हमारे मेरठ से लोग आए होंगे, मेरठ करनाल रोड न जाने कितनी चल रही होगी अब, जो बड़ी सरकार ने कोई जिला नहीं बचा जहाँ सड़कें ना बनाई हो समाजवादियों ने, बिजली को लेकर के ना किया हो। तो इसलिए जनता ने काम भी देखा है, सौ नंबर देखा, एम्बुलेंस देखी, मेडिकल कॉलेज सुविधाएँ देखी, इसलिए जनता तैयार है और किसानों को सुविधा देने का भी काम समाजवादी लोग करेंगे। वो बातें बाद में आएँगी जो बड़ी बातें होनी है, लेकिन ये साजिश और षड्यंत्र उत्तर प्रदेश में बहुत होगा।
माननीय मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जी एक सवाल है।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी एक सवाल है, योगी जी ने योगी जी ने कल कहा है कि हम वैक्सीन की बारी जब आएगी तब लगवाएँगे।
मुख्यमंत्री जी एक सवाल है, इधर से ले लिए सर। आप पूरब में आपने पार्टी को पूरी तरह से मजबूत कर दी,
एक एक लोग बोलो यार।
पूरब में आपने पार्टी को पूरी तरह मजबूत कर दिया है, अब वहाँ शायद ही कोई बचाओ ऐसा नेता जो samajwadi party में ना हो वहाँ से। पश्चिम का रुख है सर, आज ही शुरुआत है पश्चिम से, अभी और कितने ऐसे चेहरे होंगे, अभी और इतने कैसे लोग होंगे जिनको पार्टी में जो है वो क्या पश्चिम को लेकर क्या रणनीति है, क्योंकि।
देखिए, अठारह सौ सत्तावन का इतिहास मेरठ का है, तो आज मेरठ जो ताकत बनी है, ताकत मिली है, आप देखिए कैसी हवा चलती है इसके बाद। और मैंने इसीलिए कहा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, डॉक्टर लोहिया के दोनों के विचारों को साथ रख करके लेकर के samajwadi party चलेगी।
अखिलेश जी, कोरोना काल में संसद और मंदिर बनने जा रहा है, जबकि मेडिकल की व्यवस्था बहुत दुर्जन है, तो इसमें मेडिकल अस्पताल बनने चाहिए या संसद और मंदिर बनना चाहिए?
हम तो कहते हैं सबको जोड़ो, सब कुछ बनाओ, लेकिन जल्दी बनाओ। आप सड़क नहीं बना पा रहे, बिजली नहीं दे पा रहे, अस्पताल में इंतजाम नहीं कर रहे। अरे सबसे प्रिय योजना आपकी थी कूड़े की, आप कूड़ा नहीं खत्म कर पा रहे। आपकी उससे प्रिय योजना थी शौचालय की, इज्जत घर। हर जिले में एक एक लाख की भ्रष्टाचार दिखाई दे रहा है, एक लाख शौचालय का भ्रष्टाचार। कोई जिला नहीं है जिसमें एक लाख शौचालय में भ्रष्टाचार न हुआ हो। और प्रधानों पे तलवार टांग दी कि जाँच करेंगे इनकी।
शौचालय का मात्र एक परसेंट यूज है, बाकी निन्यानवे परसेंट बेकार है।
तो जो प्रधान ईमानदारी से काम कर रहे थे उनके ऊपर न जाने कितना प्रेशर बना दिया। तो सवाल यह है कि जो प्रिय योजना है वो भी लाखों में ऐसी है। और अब तो पॉलिटिकल प्रचार हो रहा है गांव-गांव, गली-गली। और वो सोचिए कैसी भाषा का इस्तेमाल हो रहा है। ये भारत का झंडा बदलने की साजिश हो रही है, याद रखिएगा आप। जो तस्वीरें आ रही हैं, जो गाली गलौज हो रहा है, तो दिखाई नहीं देता क्या किसी को कि क्या हो रहा है ये सब?
अखिलेश जी, मेरा एक सवाल है, जिस तरह से चंदे को लेकर के ये शहरों में जा रहे हैं, घरों में जा रहे हैं, आप इस तरह के कलेक्शन को लेकर के क्या कहेंगे?
देखिए,
बल्कि चंपत राय जी ने कहा था कि वो।
आपके पास भी ले आएँगे लेने के लिए।
हमारे बहुत अच्छे पत्रकार साथी हैं ये, जिन्होंने ये बहुत अच्छा सवाल पूछा आखिरी में। हम आप सब जितने लोग बैठे हैं, कोविड न होता तो साल में हम न जाने कितने चंदे देते हैं। मुझे याद है और हम सब जानते हैं इस बात को, न जाने कितने आयोजन हमारे सड़कों पर गाँव में होते हैं, वो चंदों से होते हैं, चंदे दिए जाते हैं, चंदे लेते हैं, पर्ची कटती है। हर नवरात्र में देखते होंगे हर जगह पर चंदा बस लिया जाता है। और जहाँ तक चढ़ाने की बात है, हर धर्म में अलग-अलग तरह की परंपराएँ हैं चढ़ाने की, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, हर जगह कहीं ना कहीं किसी तरीके से भगवान या स्थान पे जाते हैं तो तरीके अपनी अपनी तरीके से मनाते हैं। हमारी जो वैदिक परंपराएँ हैं, वैदिक परंपराएँ हैं, वो दक्षिणा है, चंदा नहीं है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी पॉलिटिकल प्रोग्राम करना बंद करे। ये पॉलिटिकल प्रोग्राम है। हमारे वैदिक, हमारी जितनी परंपराएँ हैं उसमें दक्षिणा है, चंदा नहीं है। आप उठा लीजिए वेद, उठा लीजिए महाभारत, उठा लीजिए रामायण। हिंदू धर्म में, हिंदू परंपराओं में, क्योंकि हम भी हिंदू हैं, चंदा शब्द नहीं है। अगर चंदा शब्द हो तो आप बता देना मुझे। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ये सब पॉलिटिकल प्रोग्राम कर रही है, क्योंकि वो वैक्सीन नहीं लगा पा रही, नौकरी नहीं दे पा रही, किसान की आय दोगुनी नहीं कर पा रही, इसलिए जानबूझ करके जनता का ध्यान हटाने की बात है। इसलिए दक्षिणा की बात है तो हम तो दक्षिणा हमेशा देते आए। किसी मंदिर में मैं गया हूँगा पूरे अपने जीवन में बिना दक्षिणा के नहीं लौटा हूँगा। चाहे पुरी के मंदिर में गया हूँ, चाहे सोमनाथ के मंदिर में गया हूँ, और तिरुपति में एक बार गया था तो लोगों ने कहा कि यहाँ पर बाल कटाना बहुत शुभ माना जाता है, तो मैं इंजीनियरिंग कर रहा था, मैंने बाल भी कटवाए, बाल भी दान दिए। किसी ने कहा कि यहाँ पर चित्रकूट में परंपरा यह है कि नंगे पैर जब चलते हैं आप, परिक्रमा करते हैं तो ज़्यादा पाते हैं। तो मैंने कहा मैं तो पहले भी एक बार परिक्रमा कर चुका हूँ, किसी ने देखा ही नहीं, न जाना कोई। जब नेताजी ने वहाँ पर एक शिविर किया था, उस समय मुझे लगा कि पाँच बजे ठीक समय है, थोड़ा ठंडा हो जाएगा, लेकिन मुझे याद नहीं रहा कि ये मध्य प्रदेश और बुंदेलखंड का इलाका है। पाँच बजे शाम के हमने नंगे पैर पदयात्रा की थी, पूरी परिक्रमा की थी, और आज फिर परिक्रमा की थी। तो इसलिए बहुत सारी परंपराएँ हैं जिसको हम मानते हैं, और जिस मंदिर में मैं गया उस सब में दक्षिणा दी, और सब अपने संत गुरु जो भी वहाँ के पुजारी उनसे मैंने आशीर्वाद लिया। इसमें शिकायत क्या बीजेपी को?
बीजेपी को शिकायत अगर थी तो वहाँ सफाई करनी चाहिए थी। इतनी गंदगी, इतनी जानवरों की पेशाब, इतना गोबर, जानवर कभी किसी ने नहीं देखा होगा परिक्रमा में देखे। और एक एक पुजारी ने, एक एक व्यापारी ने मुझे कहा कि नेताजी ने जो काम किया वो दिखाई दे रहा है, आपने जो काम किया वो दिखाई दे रहा है, भारतीय जनता पार्टी का कोई काम नहीं दिखाई दे रहा। और कई घंटे ऐसे थे जिसमें अंदर बजाने वाला चोरी हो चुका था। और नहीं मानते आप चेक कर लीजिए जाके, जो तस्वीरें हैं, जिस घंटे को मैं पकड़ रहा हूं मैंने तस्वीर ली है, अगर उसके अंदर बजाने वाला हो तो बता दीजिए आप। बजाने वाला चोरी कर लिया भाजपा लोगों की सरकार में। जिस तरह की पिता दुखी है तो सोचो मंदिर से चोरी हो रही, घंटे नहीं बज पा रहे।
हैदराबाद के नेताजी आके प्रचार कर रहे हैं।
चलो अब खत्म करिए ये सब बातें, बहुत हो गई तुम्हारी।
एक सवाल एक सवाल एक सवाल एक सवाल मेरा।
मैं हाँ,
विधान परिषद चुनाव में आपने दो प्रत्याशी उतार के सबको असमंजस में डाल दिया।
कोई असमंजस नहीं है, बहुत सारे विधायक हमारा समर्थन कर रहे हैं, बड़ी संख्या में विधायक समर्थन करेंगे। सरकार ने बेईमानी नहीं की, राज्यसभा में भी बेईमानी की, पर्चा कैंसिल कर दिया, जो कई वकीलों ने देखा, कई वकीलों ने दस्तखत देखे, सब कुछ। आप नहीं समझ रहे थे क्या बात? आप सब जान रहे हैं, हम भी जान रहे हैं, सरकार मशीनरी जिसके पास होती है वो सब कुछ करती है।
माना जाए कि सपा सपा दोनों प्रत्याशी जिता के लाई गई।
तो samajwadi party लड़ रही है, तभी तो लड़ाया हमने।
Thank you sir, thank you.
लेकिन सवाल यह है कि सभापति कौन बनेगा? ये सरकार बेईमानी कर रही है। विधान परिषद में हमारा बहुमत के बाद भी इन्होंने बहुमत की परवाह नहीं की, बहुमत का सम्मान नहीं किया पर हाउस में सब बिल पास करा लिए, जबरदस्ती कराया। अभी भी बहुमत samajwadi party का है, तो लोकतंत्र बचेगा कि नहीं बचेगा? नहीं बचेगा।
Sir एक सवाल है, आप बिजली की बात करते हैं अखिलेश जी, आप बिजली की बात करते हैं, इस सरकार ने स्मार्ट मीटर लगाया, मथुरा जहाँ के मंत्री जी हैं वहां पे लोगों ने स्मार्ट मीटर का
मायावती जी के उस बयान की समीक्षा होनी है जो राज्यसभा चुनाव में उन्होंने दिया था।
देखिए मैं आपसे कह दूं, ये जो मंत्री जी का मथुरा का नाम ले रहे हो, लेना ही नहीं चाहिए आपको, क्योंकि बिजली विभाग को सब बर्बाद कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने, एक भी यूनिट बिजली नहीं बनाई। इनसे पूछिए हरदुआगंज किसने दिया six sixty super critical plant? आपका अंबेडकर नगर में सुपर क्रिटिकल प्लांट किसने दिया सिक्स सिक्सटी? कानपुर में नेवेलिन रिंग लाइट का जो कानपुर देहात में भोगनीपुर में बन रहा वो किस सरकार का है? पनकी में सिक्स सिक्सटी सुपर क्रिटिकल किस सरकार का है? ललितपुर का किस सरकार का है? सोलर प्लांट किस सरकार के हैं? आपके अनपारा में किसने दिए? बड़ी बड़ी ट्रांसमिशन लाइन किसने बचाई? बड़े बड़े डिस्ट्रीब्यूशन।
ये बहुत जल्दी बोल रहे हो आप। कभी कॉफ़ी पीने जाना वहाँ पर, मैं जगह देता हूँ और मैं ले चलूँगा अगर आप पत्रकार साथी चलना चाहें सब तो। समाजवादी सरकार में शाम अवध बहुत सुंदर चीज़ बनाई थी और मैंने ये कहा कि कम से कम एक ऐसी चीज़ जो सरकार बना के दिखाए, क्योंकि सरकार के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं इतने सुंदर और अच्छे नहीं होते हैं आर्किटेक्चरली। यहीं पर गोमती के किनारे स्टेडियम के आगे सबसे सुंदर मॉल बना था। डिप्टी सीएम ने चिट्ठी लिखी कि इसमें घोटाला हुआ है। अगर डिप्टी सीएम की सरकार में सुनवाई नहीं है तो ये सवाल अभी हमसे क्यों पूछ रहे हो? और फिर कभी कॉफ़ी पी करके वहाँ आना, हालाँकि बहुत कीमती कॉफ़ी है वो। कितनी हो गई अब? अच्छा वो हमारे ऊपर है तो, लेकिन अब उसमें तो सब पत्रकार आएँगे। <laughs>
पत्रकार महँगी कॉफी कैसे लाई है सर?
नहीं तो ठीक है, हम बुलाएँगे तो कम से कम ये देखिए तो सही वो मॉल क्या चीज़ बनी थी, वो बेच दिया सरकार ने। जल्दी डन, अगली प्रेस वहीं पर। नहीं नहीं कैपेचिनो, अच्छा वो कैपेचिनो ब्राह्मण से कैपेचिनो किसी जगह जाना चाहते हो आप,
साहब वो मेयर साहब का नाम
तो इसलिए मैं एक बार फिर आ,
मे, मेयर साहब कर देंगे मेयर ये पीछे।
मेयर सुनीता वर्मा जी, श्रीमती सुनीता वर्मा जी, मैं उनका बधाई देता हूँ, स्वागत करता हूँ, जो आज samajwadi party में शामिल हो रही हैं। इनके साथ बड़ी संख्या में सभासद, नेता, कार्यकर्ता हैं और इन, उनके पति योगेश वर्मा जी, ये योगेश वर्मा जी, इन और हाँ हाँ लड़े हैं चुनाव, इनका भी मैं स्वागत करता हूँ, बधाई देता हूँ।
चुनाव भी लड़ा चुनाव चुनाव भी लड़ा जी मैंने से।
बड़ी संख्या में साथी आए हैं। फिर दाऊद अहमद साहब बड़ी संख्या में, सभी के नाम फिर दोबारा लेना भी ठीक नहीं है। सभी लोग जो आज samajwadi party में शामिल हो रहे हैं, मैं उन सबका स्वागत करता हूँ, बधाई देता हूँ और भरोसा दिलाता हूँ कि आने वाले समय में लगातार आपका सम्मान होता रहेगा और आपका सहयोग मिलेगा तो बहुमत की और ऐतिहासिक सीटों वाली सरकार बनेगी उत्तर प्रदेश में।
दूसरे।